आज मैं gehu ke aate का गुलाब जामुन बताऊंगी, वो भी बिना मिल्क पाउडर, बिना बेकिंग सोडा के एकदम सस्ते में बनकर तैयार होगा। एक कप आटे में लगभग 18 से 19 गुलाब जामुन बनकर तैयार होंगे। देखिए कितने परफेक्ट बनकर तैयार हुए हैं, एकदम सॉफ्ट जूसी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे और घी जैसे ही गर्म हो जाएगा हम एक कप आटा डाल देंगे। ये हमारा जो रोज़ का रोटी हम बनाते हैं वही आटा है, नॉर्मली गेहूं का आटा है। और गेहूं का आटा डाल के इसे हमें मीडियम फ्लेम में भून लेना है। बहुत ज़्यादा हमें नहीं भूनना है, इसका हल्का सा कलर बस चेंज हो जाए। आटा भूनने से होता क्या है, एक तो आटे का कच्चापन दूर हो जाता, चला जाता है, और भूनने से हमारा जो गुलाब जामुन है वो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इसमें घी का फ्लेवर आ जाता है, इससे गुलाब जामुन और भी ज़्यादा अच्छा बनता है और खाने में बहुत अच्छा टेस्ट लगता है। तो आटा भूनकर तैयार है। अब हम इसे थाली में फैला के रख देते हैं ताकि ठंडा हो जाए। अब चाशनी बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक पैन लिया है, उसमें दो कप शक्कर डाल रही हूँ। ये शक्कर 500 ग्राम होगा और इसमें दो ग्लास पानी डालेंगे। जितना हमने शक्कर लिया है उतना ही पानी भी डालना है। पानी डाल के हमें थोड़ा सा मिक्स कर देना है ताकि जो शक्कर है नीचे चिपके ना। और गैस का हमें फ्लेम मीडियम में कर देना है ताकि वो धीरे धीरे शक्कर घुल जाए और पानी में उबाल आने। जैसे ही पानी में उबाल आने लगेगा तो हम उसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मैंने यहाँ पे इलायची बस डाला है, आप चाहें तो केसर के धागे भी डाल सकते हैं, उससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। हमें इसे एक या दो तार चाशनी नहीं बनाना है, बस हमें इतना ही पकाना है जिससे कि शक्कर मेल्ट हो जाए अच्छे तरह से और इसका टेक्सचर जो है हल्का सा गाढ़ा होना चाहिए, यानी कि जैसे शहद रहता है ना, बस उतना ही चिपचिपा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा चिपचिपा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मैं चेक करके देख रही हूँ चाशनी हो गई है कि नहीं, तो अभी थोड़ा सा कसर बाकी है, तो इसे हम दो से चार मिनट के लिए और पकने देंगे ताकि अच्छे से पक जाए, इसका फ्लेवर और अच्छा। तो फ्रेंड्स चाशनी बनकर तैयार है। अब हम आटा तैयार कर लेते हैं, गूँथ लेते हैं। मैंने यहाँ पे डाला है एक चम्मच इलायची का पाउडर, एक चम्मच देसी घी और एक बड़ा चम्मच है मलाई। जो इन सभी चीज़ों को डाल के हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना बना रहे और जब हम ऐसे हाथ में मुट्ठी बांधे तो इसकी अच्छे से बाइंडिंग तैयार हो जाए। तो आप देख सकते हैं सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और मैं एक मुट्ठी में बांध के दिखाती हूँ तो अच्छे से बंध रहा है, तो समझ जाइए कि हमारा एकदम रेडी है आटा गूँथने के लिए। तो मैं यहाँ पे एक कप दूध ले रही हूँ, एक कप से थोड़ा कम है और नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध है, ये फ्रिज में नहीं रखा था और ना ही कच्चा दूध है। आटे को हम गूँथ लेते हैं, थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर आटे को गूँथना है। हमें एक साथ दूध को नहीं डालना है, नहीं तो आटा गीला हो जाएगा और एकदम सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। ना हमें बहुत ज़्यादा हार्ड गूँथना है आटे को, ना बहुत ज़्यादा चिपचिपा। अगर आटे को बहुत ज़्यादा टाइट गूँथेंगे तो गुलाब जामुन हार्ड बनेंगे और चाशनी में एब्जॉर्ब नहीं करेंगे, जो कि खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा दूध डाल के तैयार कर लीजिए। और जब हमारा आटा गूँथ कर तैयार हो जाएगा तो थोड़ा सा हम एक चम्मच घी लगा देंगे ताकि इसमें अच्छे से चिकनाहट आ जाए। जब हम इसमें घी लगा देंगे तो ये आटा एकदम सा चिकना हो जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा। जो हम बॉल्स बनाएँगे गुलाब जामुन के लिए वो एकदम चिकने रहेंगे और कहीं से भी दरदरे या फटे नहीं दिखेंगे, इसलिए हमें घी को लगाना ज़रूरी है। तो बिल्कुल रेडी है हमारा आटा और मैं एक अब हमें क्या करना है थोड़ा थोड़ा सा आटा लेकर मीडियम साइज़ के बॉल्स बना लेना है। आप देख सकते हैं जो मैंने पहला बॉल बनाकर रेडी किया है, कितना स्मूथ और कहीं से भी टूटा फूटा नहीं नज़र आएगा और कहीं से भी क्रैक नहीं बिल्कुल इसी तरह से हमें बॉल को बना लेना है। तो मैंने सारे बॉल इसी तरह से बना लिए हैं, आप भी इसी तरह से बनाएँ। बहुत ज़्यादा बड़े, बहुत ज़्यादा छोटे नहीं करना है, हमें मीडियम साइज़ में बना लेना है। और एक साइड में मैंने तेल गरम होने के लिए रखा है। तेल हमारा गरम हो गया है तो एक बार में जितने बॉल्स आए तो आप इसमें डाल दें। और गैस का हमें फ्लेम एकदम लो में रखना है। अच्छे से बबल्स आ रहे हैं, तेल परफेक्टली गर्म हो चुका है। एक बार में जितने गुलाब जामुन कढ़ाई में आए आप उतने ही फ्राई कर लेना। चारों तरफ़ से हमें इवनली चला लेना है, जिससे कि हमारे गुलाब जामुन का जो कलर है अच्छा आए और अच्छे से पक जाए और एक जैसा कलर आए। तो आप देख सकते हैं गुलाब जामुन का कलर एकदम परफेक्ट आ गया है बाज़ार के जैसा। तो गुलाब जामुन हमारे अंदर से पक चुके हैं, अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और हम जैसे ही निकालेंगे हमें गरम ही गुलाब जामुन चाशनी के अंदर हमें डाल देना है, ताकि ये जो आटा का गुलाब जामुन है ना, तो हम थोड़ा सा फूलने में टाइम लगता है, तो इसलिए हमें गरम गरम में ही डालना है। हमें गैस का फ्लेम बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना है, लो टू मीडियम में ही करना है, ताकि अंदर से गुलाब जामुन अच्छे से पक जाए। अगर आप हाई फ्लेम में रख दोगे तो अंदर से कच्चा रह जाएगा और बाहर से पक जाएगा, तो आप बाइट लोगे जो तो अच्छा नहीं लगेगा, कच्चा कच्चा आएगा। तो यहाँ पे मैंने गुलाब जामुन को चाशनी में डाल दिया है और तो मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। इसे चार पाँच मिनट पका लेंगे ताकि जो गुलाब जामुन है अंदर तक अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब कर ले और खाने में और टेस्टी लगे। तो चार पाँच मिनट मैंने पका लिया है और गुलाब जामुन बनकर बिल्कुल रेडी है। तो मैं एक निकाल के आपको दिखा रही हूँ कितना परफेक्ट लग रहा है। आप गेस नहीं कर पाओगे, अगर किसी गेस्ट को भी दोगे तो कोई पता नहीं कर पाएगा कि ये आटे का गुलाब जामुन है, जो कि बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगता है। तो है ना एकदम मज़ेदार सी रेसिपी, कोई खर्चा नहीं है, घर के ही चीज़ों से आ, बना सकते हैं आप ये रेसिपी। यहाँ पे मैं काट के दिखा रही हूँ, बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी बना है, जूसी है एकदम और अंदर तक एब्जॉर्ब हो, हो गया है चाशनी। तो एक बार ये रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में।